हलो दोस्तों अक्सर कहा जाता है कि दिमाग को तेज रखने के लिए हमें बादाम का सेवन करते रहना चाहिए चाहे फिर हम वैसे ही बादाम को ड्राइ फूट के तर पर खाएं या फिर अपने खाने के अंदर बादाम का सेवन करें या फिर रोजाना एक ग्लास गरम दूट के साथ बादाम का सेवन करें लेकिन बादाम का सेवन जरूर करना चाहिए यदि हम चाहते हैं कि हमें अपने दिमाग को तेजी से दोडाना है तो लेकिन कई लोगों के मन में शंका होती है कि क्या वाकई में बादाम का सेवन करने से हमारा दिमाग तेज होता है तो आईए आपकी शंका को अपनी इस वीडियो के जरीट दूर करती हूँ इस चीज को सही तरीके से और पुकते तोर पर कहने से पहले हमें इस चीज की सचाय के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है कि क्या वाके में बादाम का सेवन करने से हमारी गुध्धी तेज होती है तो मैं आपको बता देती हूँ कि बादाम के अंदर प्रोटीन की संख्या काफी ज़्यादा होती है इसके अंदर पोशक तत्व की भरमार होती है जो ना केवल हमारी बुद्धी को तेज बनाती है बलकि हमारे मस्तिश्क को सही तरीके से काम करने के लिए भी इंस्ट्रक्शन्स देती है इसलिए आईए जानते हैं कुछ और बादेर बादाम के बारे में बादाम को शरीर में अच्छे तरीके से काम करने के लिए और प्रति रक्षा प्रणाली को अच्छे तरीके से काम करने के लिए उत्तेजित करने के लिए काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि बादाम के अंदर जिक होता है जो कि एक प्रकार का अंटि आक्सिडन तत्व है हमारी बाड़ी को अच्छे तरीके से काम करने के लिए अंटि आक्सिडन तत्व का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है इसी के साथ-साथ बादाम के अंदर विटमिन B6 के मात्रा भी काफी ज़्यादा होती है दिमागी रूपस अपनी बुद्धी को तेज करने के लिए विटमिन B6 का होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है ये थी पुश्टी के वाके में बादाम का सेवन करने से हमारी बुद्धी काफी हद तक तेज होती है इसलिए रोजाना 5-6 बादाम खाना आप के लिए बहुत जरूरी है इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हेलसे रेलेटिट वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइट शेयर और सबस्क्राइब कीजे